Assalamualaikum students, today our topic in social study subject of class 1 is Animals Home, right? Animals Home, जानवरों का घर, ठीके? जानवरों के घर के बारे में आज हम पढ़ेंगे, इससे पहले previous chapter में हमने Animals के बारे में पढ़ा, Pits Animals के बारे में, ठीके? अच्छा जी, पिर हमने जो हमारी लिए useful होते हैं, benefit होते हैं, जो dangerous नहीं होते हैं, उसके बारे में पढ़ा पिर उसके बाद हमने dangerous animals के बारे में पढ़ा, जो forest में रहते हैं, और हमारी लिए dangerous होते हैं, ठीके? आज हम पढ़ेंगे उनके homes के बारे में, ठीके? इस तरह एनिमल्स को भी होम्स की जरूरत होती है ताकि वो वहाँ पे शेल्टर हासल कर सके, पना हासल कर सके लाइक रेंज से वो बच सके, स्ट्रॉम, तुफान उसे बच सके जब विंडी वेदर हो, हवादार मौसम हो ठीक है, उससे बच सके कोल्ड से बच सके, स्ट्रॉम से बच सके, तो इसलिए उन के लिए होम्स जो है वो बहुत ज़्यादा एहमियत रखती है, तीक है, आज हम पढ़ेंगे डिफरेंट एनिमल्स और उनके होम्स के बारे में यासर है, सीन अननेस्ट इन अट्री, यासर ने द्रख में एक गोंसला देखा था, ठीक है, देख चुका था यासर है, वो नेस्ट में इक्स को देखना चाहता था, ठीक है, चाहता है इन दे नेस्ट, ठीक है, वो गोंसले में अंडो को देखना चाहता है, ठीक है, किस तरह उन्हों ने बिर्ड्स ने अपनी लिए नेस्ट बनाया है और उसमें X दी है ठीक है तो वो द्रख पे चड़के वो नेस्ट को देखना चाहता है ठीक है कि वो किस तरह उन्होंने बनाया हुआ है और किस तरह उसमें X पड़े है ठीक है Animals, Birds and Insects Animals, चानवर, Birds, परिंदे and Insects कीड़े मकोडे जो चोटे चोटे कीड़े मकोडे होते है लाइक एंड्स, स्पाइडर इसी तरह वॉर्म्स ठीक है तो ये सारे कि सारे Insects हैं कीड़े मकोडे है नीट हॉम्स टू उनको भी गर की जुरूरत होती है The homes they live in, have different names The homes they live in, वो गर जहां पे वो रहते हैं, have different name, उनकी मुखतलिफ नाम होते हैं ठीक है, हर वो animals जो जहां पे रहता हैं, अपने गर में उसके गर के different names होते हैं Like जो animals रहते हैं, जिस तरह loin जो है, वो cave में रहते हैं, गार में रहते हैं इसी तरह जो horse होते हैं, वो stable में रहते हैं, जिसको उर्दू में stable बोलते हैं ठीक है, इसी तरह जो छोटे चोटे ends होते हैं, च्वेंटियां जो होती हैं, उन्हों ने अपनी लिए whole बनाए होते हैं, तो वहां पे रहते हैं, इसी तरह जो spider होते हैं, जो मकड़ी होती हैं ठीक है? उन्होंने अपनी लिए नेट सा बनाया होता है इसको कहते हैं विब ठीक है विब बिर्ड जो है वो नेस्ट अपनी लिए बनाते हैं बिर्ड लेव्स इन नेस्ट वो नेस्ट में रहते हैं गोंसलों में रहते हैं स्पाइडर लेव इन आ web spider جو ہے وہ web जाले में जो है वो रहते हैं वो अपनी लिए उन्होंने एक web बनाया होता है इसको web बोलते हैं उसकी home को web बोलते हैं तीक है और इसमें रहते हैं इसी तरह जो honey bee होते है उन्होंने अपनी लिए be hive बनाया होता हlling me chantha आ तीक है जिसमें वो honey जो है वो बनाते हैं कलेक्ट करते हैं तो bees live in a beehive ठीके जो bee है वो beehive में रहते हैं उन्होंने अपनी लिए ये चत्ता जो है बनाया होता है यहाँ पर एक और important point जो है the largest nest on record was built by a pair of eagle eagle mean उकाब ठीके उकाब ने एक जोड़े ने जो है वो सबसे लंबा nest गोंसला जो है वो बनाया हुआ है it was nearly 3 meters और ये तकरीबन 3 meter wide छोड़ा है and 6 meters deep और 6 meter जो है वो गहरी है ठीके ठीके जो 3 meters wide ये इसकी wideness है ठीके छोड़ाई and 6 meter deep और deep जो है इसकी deepness जो है गहराई जो है अंदर की तरफ वो 6 meter है ठीके इतनी जो है बड़ी largest nest जो है in pair of eagle ने बनाई हुई है ठीके now let's see the more animals and their homes okay animals home okay learn more about the animals and their homes right अब हम और animals और homes के बारे में पढ़ेंगे loin and bear lives in cave and den cave भी गार को कहते है और den भी ठीके ये animals जो है ये forest में रहते हैं forest में जो mountains होते हैं ठीके उन mountains में वहाँ पे जो गार बनी होते हैं जिसमें holes होते हैं सुराह होते हैं बड़े बड़ी ठीके तो वहाँ पे ये loin और bear जो है रहते हैं cave और den में next is parrot parrot जो हम गरों में as a pit animal pit bird रखते हैं तो उसके लिए हमने cage बनाया होता है पेंचरा तो parrots live in a cage next is cow ठीके जो हमने गरों में पाले होते हैं ठीके वो उनके लिए एक shed सा बनाया होता है जिसको ban the land type बोलते हैं ठीके बान भी एन बान भी बोलते हैं और shed भी बोलते हैं तो cows live in shed cow live in shed chicken ठीके जो गरों में चिकन्स पालते हैं तो उन लोगों ने chickens के लिए अलग सा एक area बनाया होता है ठीके जहां पे वो रहते हैं तो उनके जो रहने वारी जगा होती है that is called koop that is called koop chicken lives in a koop chicken lives in a koop next is rabbit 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 lives in a hutch ठीके उनके लिए हमने गरों में एक हच सा बनाया होता है वो भी एक cage की तरह होता है पिंट्री की तरह होता है लेकिन वो parrot वाली cage से different होता है ठीके थोड़ा बड़ा होता है so rabbit live in a hutch next is dog dog lives in a canal ठीके डॉग के लिए हमने जो वोट का एक रूम सा एक छोटा सा area सा बनाया होता है that is called kennel dog lives in a kennel dog lives in a kennel right next is bird birds live in a nest bird lives in a nest ठीके birds जो है वो nest में रहते हैं now I'm repeating loin and bear lives in a cave and den ठीके cave भी खार को कहते हैं और den भी बोलते हैं parrot lives in a cage cage cow lives in a shed cow lives in a shed chicken lives in a koop koop cdopi koop rabbit lives in a hutch rabbit lives in a hutch dog lives in a kennel dog lives in a kennel bird lives in a nest okay now let's do a reading again and also the drilling of difficult words animals homes yasir has seen a nest in a tree yasir has seen a nest in a tree he wants ठीके यहां पर a है तो wants e होता तो तब winds होता ठीके जहातर बच्चे जो है wants को winds बोलते हैं it's a wrong wants w a n t s wants he wants to look at the eggs in the nest animals birds and insects insects need homes too animals के बाद कोमा है तो हम तोड़ा सा जो है वो वखफा लेंगे ठीके इस्टे करेंगे तोड़ा सा animals birds and insects need homes too to mean bee ठीके इन्सेक्स को भी जो है जो है जरूरत होती है गरो की the homes they live in have different names और इन गरो में जो रहते हैं उनकी मुखतलिफ नाम होते हैं ठीके insects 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 need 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 mean जरूरत insects mean कीडे मकोडे जो चोटे चोटे हश्रात होते हैं like bees spider ants ठीके तो ये चोटे चोटे हश्रात हैं कीडे मकोडे हैं different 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 मुखतलिफ have have live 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 have right okay note on the homework do reading of page 51 on book do reading of page 51 on book right okay अब हम जो है इसके साथ एक video link ही है आप वो जरूर दे कि क्यूंकि उसमें हमने जो है और animals और उसके homes के बारे में detail से बताया हुआ है ठीके वो आप लोग जरूर चेक कर लें इसके साथ link किया हुआ है right thank you झाल उ crow